पॉलिटिकल हिस्ती देख रहे थे तो उस समय आरे भट वराह मिहिर ब्रह्म गुप्त भासकर अचार जीवक सुशुत और चरक इन सब का जहां जहां पर मेंसन आता था तो मैं वहां पर डिसकस करता था कि किसके कोट में रहते थे और ज्यादा तर इन पर डेटेल में बात नह में इनका जो टाइम पीरियड है वो थोड़ा कंटेस्टेड है बढ़ फिर भी चार सो पचास से लेकर के पांसो पचास के आसपास यानि सिक्थ सेंचुरी एडी के आसपास सिक्थ सेंचुरी में इनका कंट्रिबूशन पढ़ा जा सकता है फिप्थ सेंचुरी में भी तो ह अला कि कई लोगों के different view हैं बड हमें जो largely पता है कि ये 9 रतनों में से एक थे जो चंद गुप्त गुप्त जो गुपता काल के थे उनकी दरबार में रहते थे mathematicians and astronomer थे ठीक है astronomy पे इनका काम है mathematics पे इनके जो काम है notable work है आरे भट का नाम हमेशा सबसे पहले लिया जाता है इसलिए मैंने इनको cover किया है दो इनसे पहले भी काफी figure है science and technology में बात करने के लिए ancient हिस्थी में आरे भट का जो किताब है उसका नाम था आरे भटियम ठीक है या आरे भटिया भी कहते है ठीक है तो आरे भटियम ऐसे और एक इन्होंने और किताब लिखी दे जिसका नाम था आरे सिध्धान्त इनका जो view था इनको largely इसलिए याद किया जाता है क्योंकि इनका heliocentric view था heli पाई के उपर भी इन्होंने काम किया था और इन्होंने जो पाई का वैली होता ना वो चार दिसीमल प्लेस तक निकाला भी था ठीक है तो दिस वर आल अबाउट आरभट और भी नोटेबल वर्क हैं वो आप गूगल करके या वैसे भी हमें पढ़ना ही चाहिए भासकर नाम क से confusion होता है यह 6th century यह 7th century के आज पास रहते हैं और यह 11th यह 12th century में रहते हैं यह 12th century में भासकरा चार रहते हैं जो भासकरा चार है और भासकर है इनमें जानना सबसे इंपॉर्टन बात यह है कि यह दोनों ही mathematician और astrologer होते हैं ठीक हैं और यह astronomer, astrologer, actually यह लोग polymath हुआ करत साइन्स, medicine, सभी और astronomer या astrology में जोतिश विज्ञान में भी इनका contribution देखने को मिलता है सबसे बड़ी बात यह है भासकर के बारे में कि इन्होंने आरभट के काम को अच्छे से पढ़ा और उस पे commentary भी लिखी जिसका नाम था आरभटिया मतलब इन्होंने नाम भी किताब का आसे लिखा गया कि आरभटिया भास से तो इन्होंने आरभट के काम को पढ़ा उस पे commentary लिखी जिसका नाम था आरभटिया भास्ये और भी इनके कुछ काम है जैसे महा भासकरिया और लगू भासकरिया तो महा मतलब बड़ा लगू मतलब छोटा तो महा भासकर और लगू mathematician प्राचीन काल में सबसे ज़्यादा फेमस है वो है भासकर और sign के बारे में famous है तो इधर मैंने लिख सका है sign and decimal system के बारे में भासकर को याद किया जाता है जो भासकरा चार हैं जो 12th century में आते हैं वो भी mathematicians रहते हैं और इनका सबसे notable work हैं जिसको कहते हैं सिधान्त शिरोमनी ये काफी important किताब है सिधान्त शिरोमनी किस ने लिखा था तो भासकरा चार इने लिखा था या फिर भासकर सेकेंड ने लिखा था जो 12th century में रहते हैं इसके बाद सबसे important figure जो प्राचीन भारत में हमें देखने को मिलता है वो है वराह महिर का नाम आते ही हमें ये धिमाग में आना चाहिए कि जो प्राचीन समय में वराह महिर एक ऐसे बैखते थे जो रोमन ग्रीक और इजिप्ट की astronomy पर भी काम करते थे ठीक है तो ये ये भारत से बाहर की जो भी दिशा हो गई ना ग्रह नच्छत्र के बारे में भी ये पढ़ते थे तो भारत से बाहर इसलिए इनको पढ़ना ज़्दा इंट्रेस्टिंग होता है वराह महिर के काम को 550 CE या 6th century AD के असपास रहते हैं इस्ट्रो लॉजर होते हैं ये ये मतलब इनको क्या कहना चाहिए जोतिस शास्त्र सास्त्री भी होते हैं देखो बाकी लोगों में हमने देखा हूं इस्ट्रो नौमर थे एस्ट्रो नौमी मतलब जो इस्पेस वगरा में युनिवर्स के बारे में पढ़ते हैं लेकिन जोतिस शास्त्र में सबसे ज्यादा नाम जो आता है वो है वराह महिर का ऐसा मना जाता है कि जो गुपता काल में यशो धर्मन मालवा यह सो हम लोग ब्रहत सहिता पंच सिधान्त और ब्रहत सहिता लिखा था वराह महिर ने और ऐसा माना जाता है यह जो पंच सिधान्त है ना इसी पंच सिधान्त में पांच किताबे आती है और इसी में एक किताब आती है शूर शिधान्त तो शूर शिधान्त भी इसी का पार्ट है लेकिन शिधान्त अपने हमारे पूरे प्राचीन इतिहास में साइन्स एंड टेक्नलोजी में एक ऐसी किताब है जिसके बारे में हिस्टोरियन का या जे भी लोग पढ़ते हैं फिलासफी ये कंटेस्टेड रहता है कई लोग कहते हैं इसको आरिभट ने भी लिखाएं और भी पुर जो रोमन ग्रीक और इजिप्टियन की अस्टोनॉमी पर भी काम कर रहे थे तो एक्शूली में नटसल में कहा जा है तो ये वेस्टरन अस्ट्रोलजी या अस्टोनॉमर के बारे में भी इन्होंने काम किया है ब्रम्ह गुप्त के बारे में हम लोग जानते हैं ये भी मैथम teryaticians थे हैं, astronomy पर काम करते थे राइट के बारे में सबसे important बात है जीरो के बारे में जो हमने पूरी दुनिया को 0 दिया हैं तो ये किस ने दिया है? ब्रहमधुप्त ने जीरो, जीरो को कैसे calculate करना है? जीरो के बारे में सादी information इन्होंने अपनी किताब लिखी जिसका नाम था ब्रह्म सूत सिध्धांत ब्रह्म सूत सिध्धांत इन्होंने किताब लिखी जिसमें कहा कि doctrine ब्रह्म ब्रह्म मनें जीरो ठीक है तो जीरो और philosophy का भी काफी इसमें एंगल देखने को मिलता है इन्होंने सारी चीजें बताई पॉजिटिब और निगेटिब नंबर्स के बारे में भी बताया तो in a nutshell ब्रह्म का मतलब ही होता है जीरो ठीक है मतलब ये philosophy के point आप भी उसे ब्रह्म जीरो का काफी बड़ा philosophical explanation है कि सब कुछ उसमें समाया हुआ है त जीवक जीवक मेडिशन के बारे में अब हम लोग बात करते हैं जीवक जो है बिंबिशार के कोर्ट में रहते हैं और 5th century BC यानि मौरिकाल में ठीक है हम लोग मौरिकाल में नहीं उससे पहले जो मगद अमपायर होता है उसमें बिंबिशार ठीक है बिंदुशार नहीं बिं करने के लिए और जो अवंति के राज्जा प्रदोत को एक बार पांडू रोग हो जाता है तो जीवक जाते हैं मतलब पर्सनल डॉक्त होतेушки फैमिली डॉक्त टाइप के होते हैं यह भगवान बुद्ध को और अवंति के राज्जा प्र in surgery, तो ये plastic surgery के बारे में, और surgical instrument के बारे में इनका नाम है, इनकी जो किताब है, शूषूद स으니까, शूषूद क्या होते हैं, शूषूद disciple होते हैं, सिस से होते हैं, किस के, धन्वनतरी के, ठीक है, धन्ती रस जो मनाया जाता है, धन्वनतरी के ये क्या होते हैं सिस्य होते हैं धनवंतरी को क्या कहा जाता है फादर आफ आयुरुवेदा कहा जाता है धनवंतरी एक्चुली भगवान बिश्नु के आसपास उनका आउतार भी इनको माना जाता है धनवंतरी को ठीक है तो इनको भगवान का दर्जा दिया गया है और में रहते हैं तो चरख रहते हैं न को kushant तक है तो यह चरख महराज की स्वोटो है तो यह हम लोग britain को देख लिए चरख को देख लिया हम लोगों ने शुशट को देख लिया और उसके बार में प्रह्मुगूत जीरो जिन्हों ती वराहमे जो एस्ट्राजर तै जो इंपॉर्टन्ट थी I hope मैंने इसको अलग